हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी, इजी और टेस्टी नाश्ता की रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हमें लेना है एक बाउल या एक कप हमने यहाँ पर सूजी ले ली है। सूजी आप मोटी या पतली कोई भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और साथ में हमने आधा चम्मच नमक ऐड कर दिया है। और ये मैंने यहाँ पर घर की जमाई हुई दही यहाँ पर यूज़ की है और बिल्कुल भी खट्टी नहीं है, ज़्यादा खट्टी दही नहीं लेंगे। साथ ही में ऐड करना है एक कप पानी। एक कप सूजी के लिए हमें एक कप पानी एकदम परफेक्ट रहेगा। आप इसमें एक कप पानी ऐड कर सकते हैं और इसको अच्छे से हमें यहाँ पर मिला देना है। मिलाने के बाद हम इस सूजी को 10 मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देंगे, जिससे सूजी जो है हमारी बढ़िया से फूल जाएगी। तो सूजी मिक्स हो गई, इसको हम छोड़ देते हैं, तब तक एक तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर लेते हैं एक कढ़ाई या पैन, इसमें हमें थोड़ा सा दो टेबल स्पून ऑयल ऐड करना है, थोड़ा सा जीरा ऐड कर देंगे। साथ ही में एक हमने यहाँ पर मोटा मोटा कट करके प्याज को डाल दिया है और इसको हमें अच्छे से चला लेना है। और अब हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं दो कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ी सी बीन्स हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। आप यहाँ पर जो भी सब्जी खाना पसंद करते हैं वो सारी सब्जियाँ इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च को भी बारीक कट कर इसमें ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से चला देना है। तो थोड़ा सा यहाँ पर सॉफ्ट हो गए हैं और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। नमक हमने पहले भी ऐड किया है इसलिए हम टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। और साथ ही में थोड़ा सा चिली पाउडर हमने चिली फ्लेक्स वाला ऐड कर दिया है और थोड़ा सा इसको अच्छे से हमें पका देना है। एकदम गलने तक नहीं, बस क्रंची रहने तक हम इसको पकाएंगे। तो लीजिए, हम सब्जी हमारी यहाँ पर तैयार हो गई हैं और सूजी भी हमारी बढ़िया से फूल गई है और सारी सब्जियों को हम इसमें मिला देते हैं। इन सारी सब्जियों को सूजी के साथ हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। अगर आपका बैटर थोड़ा बहुत गाढ़ा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो लीजिए, बैटर हमारा तैयार है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा इनो सॉल्ट। आप अगर इनो सॉल्ट नहीं ऐड करना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर भी इसमें ऐड कर देंगे, खाने वाला सोडा, और उसे भी ये नाश्ता बहुत ही अच्छे से टेस्टी और यहाँ पर थोड़ा सा सॉफ्ट बनेगा। और इसको हमने अच्छे से फ्लफी होने तक चला लिया है। अब हम ले लेते हैं एक कढ़ाई या पैन, जिसमें भी आपको बनाना है आप उसमें ऐड करिए थोड़ा सा ऑयल। तो दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर ऑयल ऐड कर दिया है। बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं ऐड करेंगे क्योंकि हम कम ऑयल का नाश्ता यहाँ पर बना रहे हैं। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर दो चम्मच बैटर को मैंने यहाँ पर डाल दिया है। बैटर डालने के बाद हम इसको दो से तीन मिनट के लिए ढककर छोड़ देते हैं। दो से तीन मिनट के बाद ये देख सकते हैं हमारा नाश्ता एक साइड से बढ़िया से पक गया है और इस तरीके से हमें इस नाश्ते को पलट देना है।
ये लीजिए, नाश्ता हमारा एक तरह साइड से बहुत ही बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक गया है। अब हम एक दो बार इसको इसी तरीके से अलट पलट कर सेक देंगे, जिससे नाश्ता बहुत ही ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट सॉफ्ट बनेगा। और अब मैं यहाँ पर इसी तरीके से दूसरा भी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसको थोड़ा सा छोटे साइज़ का बनाया है। आप छोटा या बड़ा जिस साइज़ का आप बनाना चाहते हैं आप यहाँ पर बना सकते हैं। इसी तरीके से मैंने सारे सारा नाश्ता जो है इसी तरीके से हमने बना लेना है। आप इस नाश्ते को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। आपके बच्चे जो भी सब्जियाँ खाना पसंद नहीं करते हैं वो सारी सब्जियाँ आप इसमें ऐड करिए और आपके बच्चे सारी सब्जियाँ इसके साथ ही खाएंगे और उनको बहुत ही खाने में टेस्ट लगेगा। तो लीजिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर उतने बैटर में मैंने चार नाश्ता चार हमने यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो लीजिए अब मैं आपको यहाँ पर तोड़ कर भी दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं अंदर से कितना सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी जैसा लग रहा है और ये खाने में बहुत टेस्टी है। तो इसी तरह की हेल्दी रेसिपी देखने के लिए आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब।